हेलो फिंट्स आज कुर्ण सुप्रे हम फॉल्ट को जल्द से जल्द फाइंड आट करके उसका सल्यूशन करना सिखेंगे और यह जो अभी हम प्रॉसेस कर रहे हैं फॉल्ट को फाइंड आट करने का प्रॉसेस उसे मैं आपको step by step बताऊंगा और एक एक symmetric way में बताऊंगा ताकि आपको हर एक चीज एक proper way में समझ में और आप जल्द से जल्द फाइंड करने का मैं आपको दो तरीका बताऊंगा आप असानी से आप अपने घर में यादी कोई फाइंड आता है एक short circuit होता है या फिर कुछ भी होता है या फिर आप किसी unknown घर में जाते हो उसमें कोई प्रॉल्म होता है तो आप उससे जल्द से जल्द find out करके उसका solution कर सकते हो एक लंबा सा हॉल है तीस वाएदस फीट का हॉल है इसमें दो फैन लगा हुआ हुआ है चलिए मैं आपको पहले फैन दिखा देता हूं पहला फैन यह हमारा दूसरा फैन यहा पहले है इस हौल में वह मैं आपको पहले बता दे रहा हूं यह जो पहला फैन है वह रूटेट कर रहा है अच्छे से वर्क कर रहा है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन यह दूसरा फैन यह चल नहीं पहा रहा है तो इसी को हमें find out करना है कि एक्ट्वल में मालू में लेकिन हम यह एजियों करके चलेंगे कि हम यहां पर कुछ नहीं मालू में वसके बाद केसे problem को find out करेंगे एक उसका solution करेंगे हम यह सब्सक्राने बताने हैना चलि चलिए हम सब से पहले आपको पहले दरीका बहुत ने चलते हैं और बताते हैं आपको किस तरह का सब्सक्राइब करना है सबस्क्राइब किसी एक बोर्ट के पास चले जाएंगे तो इस बोर्ट के पास चले आएं और चलिए हम इसके सारे स्विच को हम प्रॉपर हुए में फाइंड आट करें क्या चीज़ का है यह दोनों जो सुच है इसका है और यहां प यहां पर कुछ नहीं हुआ हमको पता नहीं चला आकर यह क्या चीज़ का है फिर तो इस स्विच कौन करते हैं यहां पर बाहर में एक लाइट लगा हुआ है चले मैं आपको दिखाता हूं यहां पर यह जो लाइट लगा हुआ हुआ है यह लाइट जाल रहा है मतलब कि यह एक होल्डर यहां पर लगा हुआ है और दूसरा होल्डर यहां पर लगा हुआ है मतलब की बल्ब के लिए दो होल्डर यहां पर लगा हुआ और दो सूच एक्स्ट्रा है इसका मतलब यह हम एजिम पर सकते हैं और सोच सकते हैं कि यह दोनों सूच जो है इसी का है और इसी का ह यह होगा क्योंकि यह दूनों बल्ब होल्डर जो इसी की नजदीक है इस बोड के नजदीक तो इसी का होगा और यदि आप विश्वास नहीं हो रहा है तब बल्ब लागके आप इसे चेक कर सकते हो अब हम क्या करेंगे दूसरे एलेक्टिक बोड की और चलेंगे और वहां प कुछ नहीं लगा हुआ है इस तरीका सुझ सकते हैं यह तीन यहां पर मतलब एक होल्डर है एक ट्यूब लाइट है और यहां पर तीन सुच है मतलब यह तीन हो इसी का होगा और यहां पर एक फैन रेग्लोटर होगा जिससे किसी ने निकाल लिया है जिसके कारण यह नहीं तो हम लेट्स एजूम करते हैं कि वह holder नहीं है कहीं पेचुप गया या फिर कोई भी कारण से वह हमको नहीं दिख रहा है और हमको पता नहीं चल पा रहा है कि यह दोनों जो switch है वह किसका है तो अब तो यह भी हो सकता है कि यह दोनों switch है दूसरे fan का हो सकता है अब जब क्या है अच्छे से सारा switch लगा हुआ या फिर नहीं लगा हुआ है कुछ टूटा हुआ है हम दोनों board को भी उपरेंगे और फिर देखेंगे fan का position क्या है मतलब कि fan कौन सा fan किसके नजदिक है तो पहला वाला जो fan था वह उस board के नजदिक था और दूसरा वाला जो fan है वह इ दूसरा तरीका यह भी हो सकता है यह जो यह जो आप board देख रहे हो इसमें से इसमें से एक जगा खाली है मतलब कि इसका fan regulator या फिर सूच या फिर कुछ भी कुछ भी यहां पर मतलब एक जगा खाली है था हम इस तरह का सोच सकते हैं यहां पर जो fan regulator था वह किसी ने निकाल है और fan regulator हमें साथ सीरीज में रहता है जिसके कारण यह वर्क नहीं कर रहा है तो अब हम इस बोड को ओपन करेंगे तब इसके ठेकन को आप हम निकाल दी है और इसे हम ओपन करेंगे नॉर्मली और ओपन करने के बाद हम देखेंगे रियली में इसी बोड में फोर्ट आ रह है तो इस fan को जो power supply गया हूँ है इसी सेंट से गया हूँ इस तरीका से सुच करके हम हम इस बोड को open करें द्थी है और जो भी इसका nenे अशक के निकल लिया होगर और वायर को खोलना पर होगा इसलिए उसे ने बाहर से ही छोड़ दिया, वायर को अंदर छोड़ दिया हुआ, चलिए अब हम इसके बोड को open कर दिये हैं, अब हम इसमें देखेंगे कौन सा वायर फालतू परा हुआ है, आप देख सेकते हो यह जो green वायर है, यह निकला हुआ है, यहाँ पर एक green वायर न निकला होआ है, वो कहीं पर नहीं लगा हुआ है, लेकिन से पहले आप देख सकते हो, यहाँ पर जो तीन थीन स्वीच रहे है, जो स्वीच में एक एक वायर लगा हुआ है यहाँ पर जो तीसरा स्वीच तो यहां पर आप देखते हैं और भी कोई वायर जो है फालत होए क्या है यहां पर आप देखते हैं और यहां पर कोई वायर है या फिर नहीं है क्योंकि यह जो ग्रीन वायर है चकोई प्रण है और यहां पर हमें टोटल टीन वायर मिला आप देख तो किस तरह का से बना हुआ यह यह इसा लगता है कि किसी नट में इस तरीका से बांधा हुआ है बांधा हुआ था इसका मतलब यह जो है यह सुच का तो नहीं हो सकता है क्योंकि सुच में इस तरीका से वायर नहीं लगाते हैं और गरीन वायर जो है हमें साम गरांड के लिए लगाते हैं यह जो यह जो वोड है इस वोड में तो हम side कर देते हैं green wire को क्योंकि इसके बारे मुझे पता चल गया यह इस बोड में लगा हुआ था अर्थ के लिए अब क्या करें ग्रीन वायर को side कर देंगे और बुलू बड वायर मेरे पास अब बचा हुआ है और अब भी मेरा problem नहीं हुआ है तो आप हम कैसे सोचेंगे क्या करेंगे तो अब मुझे यहां पर Emmanuel मोता है, और $你在 ends मतलब कि फैन का है तो वह डफैनेटलि है कि एक ही MM का वायर लगाया होगा उसका वायरिंग के लिए यह यह मोटा वायर तो नहीं लगाया होगा होगा तो यह डफैनेटली एक यह जो यही फैन का होगा हमसे एक लगा कर देखते हैं लगा हटा देने जल्द से इंगे मतलब कि यह पैन काई यह था हैं अ oder यहां कि पी लगा देंगे अप्को से नहीं जै cafॉर के दो पीन एक पाट यहां होता है उसके ऑफ दो हम बदेंगे और जब भी आप वाइरंकर के हैं आट कोड़ा जो इसली कि नारीटिम बाट करेंगे यहां हो जब्रेट से vient music को चेक कराऊ क्यों मतलब कि यह तःट है पर नहीं है यह जोट करता है यह जो वह तो टःय मतलब किया प्रोपर क्नेक्शन हिए रहता है , और करेंट मतलब क्शेश्चन करते नहीं हिरी कारन यह बहुत सार्प दो नहीं हो सकता है को भी connection करो तो बहुत यह अच्छे से करो फैनली प्रावलों को हम find out कर लिए इस हौल में जो फैन एक फैन नहीं चल रहा था उसका हम find out कर लिए कि किस बोड से उसका connection गया हुआ है और उसका solution भी मैं आपको करके दिखा दिया और सारा सिज मैं आपको step by step बताया एक proper way में बताया कि कैसे आपको problem को find out करना है और उसका solution करना है अब हम इसके board को अच्छे से लगा देंगे उसका फैन को चला करके देखेंगे और सारा सुच को on करके देखेंगे यह work कर पाता ह है और इसी proper way में आप भी अपने घर का या पर कहीं पर problem होता है कोई भी सौर्ट सस्कीट होता है या पर कुछ भी होता है इसी तरीका से आप सूच के पूरे proper way में आप उसे जल्द से जल्द उसे उसका problem को find out करके आप उसे सही कर सकते हो और मैं यह assume करता हूं कि आपको दो वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है आप मुझे सपोर्ट करो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर सकते हो